टाटा स्टारबक्स प्राइवेट लिमिटेड की शिवाजी नगर में अपना नया स्टोर खोलकर nagpur में प्रवेश किया है। नया स्टोर उपभोक्ताओं का शानदार थर्ड प्लेस का अनुभव प्रदान करेगा। इसके साथ ही टाटा स्टारबक्स का यह महाराष्ट्र में पांचवा शहर है और पूरे भारत 27 शहरों में टाटा स्टारबक्स के कुल स्टोर्स की संख्या 270 हो गई है। इस वर्ष क्या लिखा है पता नहीं। टाटा स्टारबक्स प्राइवेट लिमिटेड की शिवाजी नगर में अपना नया स्टोर खोलकर nagpur में प्रवेश किया है। नया स्टोर उपभोक्ताओं को शानदार थर्ड प्लेस का अनुभव प्रदान करेगा। इसके साथ ही टाटा स्टारबक्स का यह महाराष्ट्र में पांचवा शहर है और पूरे भारत में 27 शहरों में टाटा स्टारबक्स के कुल स्टोर्स की संख्या 270 हो गई है। इस वर्ष स्टारबक्स अपनी 10वीं वर्षगांठ मना रहा है। अब nagpur के निवासियों को एक कप कॉफी के साथ परिचितों और शुभचिंतकों से मिलने मिलाने की नई शानदार जगह मिलेगी। इसके साथ ही वह स्टारबक्स के बेमिसाल अनुभव का मजा भी उठा पाएंगे। टाटा स्टारबक्स प्राइवेट लिमिटेड के सीईओ सुशांत दास ने कहा कि हम अपने उपभोक्ताओं को कॉफी पीने का एक अनोखा और शानदार अनुभव प्रदान करेंगे। टाटा स्टारबक्स का भारत में काफी अविश्वसनीय सफर रहा है। हम भारत के नए और नई संभावनाओं से भरपूर जिंदा दिल शहरों में प्रवेश कर कंपनी की स्थापना का 10वें साल का जश्न मनाकर काफी सम्मानित महसूस कर रहे हैं। हम भारत में अपनी मौजूदगी का विस्तार कर काफी उत्साहित हैं और अपनी अनूठी पेशकशों और स्टारबक्स के बेजोड़ अनुभव के साथ अपने ग्राहकों को खुश करना जारी रखेंगे। कॉफी शॉप का अंदरूनी हिस्सा स्टारबक्स की ब्रांड विरासत और भारत में कॉफी की खेती करने वाले समुदाय से प्रेरित है। डबल हाइट वाले क्षेत्र के केंद्र में लकड़ी की शानदार लेजर कट वाले मॉडल की स्थापना की गई है। इंटीरियर की ऊंची छत सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करती है और उपभोक्ताओं का इस जगह शानदार स्वागत करने का बेहतरीन माहौल बनाती है। इस कम्युनिटी रूप के भीतर स्थानीय त्रिआयामी कलाकृति का नमूना केले के रेशों से बने पदार्थ से बनाया गया है। भारत में कॉफी की खेती के माहौल का मजा देने के लिए यहाँ की हर एक कलाकृति हस्तशिल्प का अद्भुत नमूना है।
स्टारबक्स ये, अ, इंडिया का जो है जाना मान-, जाना माना ब्रांड है और nagpur में इसने अपना स्टोर लॉन्च किया है। 22 अप्रैल से जो है nagpur वासी इसका ल-, मतलब इस सुविधा का लाभ ले सकते हैं। हमारे साथ है स्टारबक्स के जो सीईओ है सुशांत जी, हम उनसे जानेंगे कि nagpur में आपका स्टोर लॉन्च होने जा रहा है स्टारबक्स, आ, कई ब्रांड यहाँ पे है, nagpur को आपने कैसे चुना और इतना लेट nagpur को क्यों सोचा? <laughs>
अ, हम तो कब से nagpur में आने चाहते थे, अ, लेकिन हमारे लिए दो चीज़ इंपॉर्टेंट होते हैं। एक जो कंज्यूमर है वो हमारे ब्रांड चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, और nagpur में हमको कोई डाउट नहीं है कि कंज्यूमर चाहते हैं कि स्टारबक्स आए, और आपने जैसे कहा बहुत सारे बड़े ब्रांड्स भी हैं। लेकिन दूसरा चीज़ जो है ना, हम हमारे लिए वो रियल एस्टेट इंपॉर्टेंट है, ताकि हम जो एक्सपीरियंस है कंज्यूमर को वो राइट एक्सपीरियंस दे सके। तो उसी का हमको वेट था कि हमको राइट, अ, प्रॉपर्टी मिले। अभी लगा कि ये एग्जैक्ट जो हमको चाहिए वो मिल गया है, तो हमने खोल दिया nagpur में।
टेंथ एनिवर्सरी पे ये 200 अ, मतलब 270 स्टोर है। अ, nagpur में ये पहला स्टोर है और भी मतलब कहीं अ, इसका हो सकता है एस्टेब्लिशन?
सो, हम एक्सपेंड कर रहे हैं। लास्ट एक साल में हमने 16-17 शहर में, नए शहर में खोले हैं। आगे भी खोलते रहेंगे। हमको लगता है कि स्टारबक्स का पोटेंशियल बहुत है। हम नए शहरों पे जाते रहेंगे और जिस शहर में हमने खोला ऐसे नहीं कि बस एक खोलेंगे या दो खोलेंगे, जितना पोटेंशियल है हम, अगर हमको राइट प्रॉपर्टी मिले और कंज्यूमर्स हैं तो हम आगे भी और स्टोर्स खोलेंगे।
मतलब nagpur में और भी स्टोर्स ओपन हो सकते हैं ऐसा कहा जा सकता है।
अगर nagpur वासियों को लगा कि स्टारबक्स अच्छा है और वो हमारे स्टोर पे आए तो ज़रूर खोलेंगे।
बिल्कुल, आ, nagpur वासियों से तो आपको बहुत सारा मतलब रिस्पांस अच्छा ही मिलेगा। आ, मुझे ये पूछना था कि आ, जैसे आप nagpur में आए हो तो मतलब इससे पहले आपका सर्वे हुआ होगा, तो nagpur से आपने क्या पाया?
nagpur हमने ऐसे सर्वे तो हम नहीं करते हैं, लेकिन हम आते हैं ज़रूर, देखते हैं कि क्या और ब्रांड कौन से हैं, लोग कहाँ बाहर जाते हैं, क्या बेवरेज क्या चूज़ करते हैं, खाने पे क्या लेते हैं। तो हमको तो जैसे मैंने आपको पहले कहा कि nagpur हमारे लिए पहले से ही ये टारगेट था, क्योंकि हमको लगता है कि nagpur के लोग एक्सपोज्ड हैं, उनको मालूम है कि क्या ब्रांड्स अच्छे हैं और उनको वो एक्सपीरियंस चाहिए। सो हम क्लियर थे कि हम nagpur में स्टोर खोलेंगे। यही था कि किस तरह के स्टोर खोलेंगे और हमको राइट प्रॉपर्टी चाहिए था ताकि हम जो एक्सपीरियंस देना चाहें, चाह रहे थे वो हम दे सकें।
बिल्कुल, आ, nagpur वासियों के लिए स्टारबक्स क्या खास लेकर आया?
सो स्टारबक्स का जो पूरा ऑफरिंग है, पूरा nagpur में सब कुछ मिलेगा। आ, हमारे जो फेवरेट कॉफ़ीज़ हैं, international coffees, Java chip frappuccino हो गया या हमारा फ्लैट वाइट हो गया, आ, सब आ, मिलेगा स्टोर पे। हमारा समर स्पेशल अभी चल रहा है जिसमें मैंगो फ्रैपेचिनो है, स्मूथ फ्रैपेचिनो है, आ, वो सब भी स्टोर में मिलेगा। कॉफ़ी के अलावा हमारा एक एक्सटेंसिव फूड मेनू है जो nagpur में जो बाकी शहरों में मिलता है वो nagpur में भी आएगा। मर्चेंडाइज है और इम्पॉर्टेंट है कि हमारा जो लॉयल्टी प्रोग्राम है माई स्टारबक्स रिवॉर्ड्स, वो भी हम nagpur में लॉन्च कर रहे हैं।
बहुत बहुत आ, मतलब आ, बधाई आपको। आ, nagpur में स्टारबक्स आ, की जो ओपनिंग हुई है, क्या संदेश देना चाहोगे, एक मैसेज क्या देना चाहोगे nagpur वासियों को?
बस मैं तो यही मैसेज देना चाहूँगा कि आप हमारे स्टोर आइए और हमारा जो वार्मथ और कनेक्शन है जो हम ऑफ़र करते हैं कॉफ़ी के अलावा, वो एक्सपीरियंस कीजिए और हमें पूरा भरोसा है कि हम सबसे अच्छा एक्सपीरियंस दे पाएंगे nagpur में।
तो स्टारबक्स ये जाना माना ब्रांड है और कई, अ, सालों की nagpur वासियों की जो प्रतीक्षा थी, जो वेट था स्टारबक्स का, वो ख़त्म हो चुका है और ना-, स्टारबक्स जो है अपनी सेवा प्रदान करने के लिए कल से जो है nagpur में खुल चुका होगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN NEWS nagpur।
Studio.